Hello friends, welcome to my channel, this is Subhash. चलिए देखते हैं कल मार्केट काउंट हम कर सकता है, कौन सा स्टॉक हम ट्रेड कर सकते हैं, उसके पीछे का लॉजिक क्या है। कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट्स मैं आपको बताऊंगा, वीडियो को एंड तक देखना क्योंकि कल एक्सपायरी होने वाला है। क्या ट्रेंडिंग होगा, साइडवेज होगा, इन डिटेल्स में हम लोग डिस्कशन करेंगे। फर्स्ट थिंग, कल जितने लोग पोजीशन देखे थे उनके माइंड में बार बार ये चल रहा होगा, सर मार्केट इतना नीचे चला गया और आपके पास पी एग्रेसिवली शॉर्ट था, that took in the money पे, तो आपने क्या किया? तो जस्ट मैं आपको उस रेफरेंस में दिखा रहा हूँ सो that कि आपको एक आइडिया होगा। For me option selling is not all about कि नहीं अगर मैं 100 में सेल करता हूँ तो मेरे लिए ऑप्शन सेलिंग ये नहीं होता कि मैं 100 में सेल कर रहा हूँ और मार्केट मेरे अगेंस्ट में जा रहा है तो मैं इसको एसएल बुक नहीं कर रहा हूँ और इसको वेट कर रहा हूँ कि नहीं हाँ ये मुझे मेरा पैसा देगा, आज नहीं तो कल रिटर्न चला जाएगा, एडजस्टमेंट। मैं ज़्यादा ये प्लान नहीं करता हूँ। मेरे लिए पॉइंट्स are very important कि नहीं अगर मेरे अगेंस्ट में मार्केट जा रहा है। कल हम लोगों ने एक पॉइंट मैंने आपको बताया था, गैप डाउन नहीं खुलना चाहिए मार्केट। अगर गैप डाउन खुलता है तो हम लोग को सेलिंग का अपॉर्चुनिटी मिलेगा 44,250 यहाँ पे। फिर हम लोगों ने nifty स्विंग के नीचे प्लान किए थे क्योंकि एक रेंज बनाया था, गैप डाउन नहीं खुलना चाहिए, गैप अप खुला चलेगा, फ्लैट खुला चलेगा, क्योंकि पॉजिटिव सेंटीमेंट में अगर गैप डाउन खुलता है तो थोड़ा सा रिस्की सिनेरियो रहता है, सेलिंग का सिनेरियो आ सकता है। इन this case अगर हम लोग देखेंगे, बस मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ सो that कि कल इतने लोग देखे होंगे उनको एक आइडिया लगेगा। देखिए यहाँ पे मेरे कल मुझे प्रॉफिट चल रहा था, मैंने आज इसको 10,000 में लॉस में बुक कर लिया तो मुझे कोई इशू नहीं है, लेकिन उसके अगेंस्ट में यहाँ पे 68 अभी प्रॉफिट दिखा रहा है, समवेयर अराउंड एक जगह पे ये 2 लाख प्लस प्रॉफिट था ये जगह पे। That means आपको समझ में आ रहा है कि नहीं मैंने यहाँ पे 10,000 बुक किया लॉसेस और उसके अगेंस्ट में 2 लाख अगर प्रॉफिट दिख रहा था, that means 1:10 20। मैं इस तरीके का ट्रेड प्लान करता हूँ सो that क्या होता है एक प्रॉफिट में सारा लॉसेस कवर हो जाता है। ये मैं प्रीफर करता हूँ, बहुत सारे लोग अलग अलग तरीके से प्रीफर करते हैं। मैं आपको सारी चीज़ें सिखाऊंगा धीरे धीरे, don't worry, क्योंकि स्कैल्पिंग आप लोगों ने ऑलरेडी देखा हुआ है किस तरीके से मैंने last year YouTube join button के अंदर बहुत सारे स्कैल्पिंग किए थे। मैंने उस टाइम पे बताया था जितने लोग मेरे साथ ऑनलाइन जुट नहीं पाते उन लोग लाइव ट्रेडिंग देखे नहीं है या फिर जानते नहीं है मैं किस तरीके से ट्रेड करता हूँ। हर एक लाइव ट्रेडिंग हम लोग का प्रॉफिटेबल था। मैंने वहाँ पे 10, 15 I think 21 highest उस दिन बनाए थे इंट्राडे के अंदर, और हर एक दिन छोटे छोटे क्वांटिटी में भी प्रॉफिट था। That means scalping भी क्योंकि प्राइस जिसको समझ में आता है, बाइंग करे, सेलिंग करे, फ्यूचर करे, सारी चीज़ें पॉसिबल है। लेकिन एक प्रैक्टिस मनी मैनेजमेंट सही माइंडसेट से आना जरूरी है, क्योंकि माइंडसेट यहाँ पे कोई सिखाता नहीं। ये बोल देते हैं कि नहीं हाँ बस डिसिप्लिन बनो या फिर स्टॉप लॉस लेना चाहिए, ये होना चाहिए। बस एक पॉइंट ध्यान में रखो, कुछ चीज़ें आपको प्रैक्टिस करने पड़ेगा साइकोलॉजी के ऊपर, फिर उसके बाद सेटअप के ऊपर काम करोगे धीरे धीरे प्रॉफिट आएगा। Don't worry about it. जैसे मैंने आपको प्रॉमिस किया था 10 या 15 तारीख को एप्लीकेशन लॉन्च हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, अकाउंट ओपन आप लोग कर सकते हो। इतने लोग एक्टिव ट्रेड कर रहे हैं, स्टार्ट कर चुके हैं, उन लोगों के लिए 15 डे मतलब 10 या 15 जब भी वो ओपन होगा पहले दिन से आप लोग फ्री ऑफ कॉस्ट में देख सकते हो। मेरा भी कुछ टाइम का वैल्यू है, जो आप लोग ट्रेड करोगे उससे कुछ कमीशन मिलता है, आप लोगों को पता है, वो उससे ऑटोमेटिकली पूरा हो जाएगा। और मैं चाहूँगा कि नहीं एक जगह पे आपको साइकोलॉजी एक स्टार्टिंग से 50,000 में कैसे करना चाहिए, स्मॉल अकाउंट में कैसे करना चाहिए, साइकोलॉजी डेवलप कैसे होता है। क्योंकि मैं जब ऑफिस में जॉब करता था मुझे याद है मैं एक एक लॉट में ट्रेड करता था जस्ट because कि नहीं एक महीने के बाद अंदर मार्केट में कितना डिफिकल्ट सिनेरियो आता है ट्रेड करने के लिए, क्योंकि उस टाइम में पैसे नहीं होते थे और ज़्यादा टाइम भी नहीं होता था, लेकिन मुझे सीखना था तो मैंने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किया है। धीरे धीरे मैं ये सारी चीज़ें आपको सिखाऊंगा, don't worry about it, लेकिन बी फोकस। अगर आपको 30 साल आगे देखना है तो आपको 1-2 साल 3 साल देना पड़ेगा मार्केट को। अगर आप ऑलरेडी थोड़ा बहुत जानते हो तो हो सकता है कि ना थोड़ा ये कम हो जाए आपको लर्निंग का, लेकिन टाइम देना पड़ेगा, टाइम लगेगा आपको प्रॉफिटेबल होने के लिए। तो चलिए अभी मार्केट स्टार्ट करते हैं। अगर हम लोग यहाँ पे देखें, अगर हम लोग bank nifty देखेंगे, बहुत अच्छा एरिया पे ऊपर हुआ। मैं थोड़ा सा और गैप डाउन एक्सपेक्ट कर रहा था, नियर अबाउट 250 300 इस तरीके का गैप डाउन एक्सपेक्ट कर रहा था, उसी के आसपास कहीं पे खुला। खुलने के बाद मेरा लेवल था 250 के नीचे अगर जा रहा है मेरे लिए नेगेटिव हो चुका है। कल भी मैंने आपको सेम पॉइंट बताया था, इसके नीचे मार्केट नहीं आना चाहिए, इसके नीचे अगर मार्केट आता है तो हम लोग शॉर्ट करेंगे। मार्केट गैप डाउन थोड़ा सा फ्लैट खुला, फिर उसके बाद रिकवर हो गया, ऊपर की तरफ चला गया, वेल एंड गुड। लेकिन यहाँ से जब ब्रेकडाउन हुआ समवेयर अराउंड इस लेवल के आसपास मैंने इसको सेल किया था और बहुत अच्छा प्रॉफिट चल रहा था, लेकिन सेकंड हाफ के अंदर 50% से ज़्यादा प्रॉफिट इरोड हो चुका है। अभी हम लोग का प्लान ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए, there is two things. एक 44,400 300 ये सारे लेवल पे बहुत सारे लोगों का स्टॉप लॉस होगा, या फिर आज जितने लोग शॉर्ट किए हों, जैसे मैं शॉर्ट किया हूँ, मेरा भी स्टॉप लॉस अराउंड इस लेवल पे या फिर इस लेवल के आसपास है। कल एक्सपायरी है तो हो सकता है थोड़ा सा एडजस्टमेंट में 50-100 रुपये मिल जाए, लेकिन इसी रेंज के आसपास मेरा स्टॉप लॉस है। अगर इसके रेंज के ऊपर निकलता है तो डेफिनेटली मेरा पोजीशन मुझे कट करना पड़ेगा। मैं सेल किया हूँ तो मुझे बाय करना पड़ेगा सिमिलर। बहुत जितने लोग सेल में होंगे, ये एरिया अगर आ जाता है कल 44,400 नियर अबाउट 12 बजे के बाद अगर ये एरिया आ जाता है तो मुझे मेरा पोजीशन स्क्वायर अप करना पड़ेगा और यहाँ से एक ट्रेंडिंग मार्केट एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि 500 एक ग्राउंड लेवल है, उसको टच करते ही साथ मोमेंटम कर सकता है अगर ऊपर की तरफ निकलता है, that to कि नहीं ये रेंज के अंदर। अगर ये रेंज आता ही नहीं है तो फिर ऑप्शन सेलर्स का डे रहेगा, इसी रेंज के अंदर मार्केट ये दो रेंज के अंदर फंसा रह जाएगा। It's always better wait for it. कल मॉर्निंग our में आपको कोई पता नहीं चलेगा कहाँ ब्रेकआउट हो रहा है। कल अगर ब्रेकआउट देना होगा मार्केट को 11:30 या 12 के बाद ब्रेकआउट देगा, ऊपर की तरफ हो या नीचे की तरफ। इमेजिन करो मार्केट थोड़ा सा फ्लैट है, गैप अप खुला, वेट करेंगे। अगर 10:30 11 या 11:30 के बाद ये 400 ब्रेक कर रहा है तब हम लोग यहाँ पे ऑप्शन बाइंग का प्लान कर सकते हैं, एक अच्छा मोमेंटम हम लोग को मिल सकता है। और एक पॉइंट में हो सकता है ये लेवल पे बहुत सारे लोग आज बाई करके रखे होंगे, क्योंकि यहाँ पे अगर देखेंगे एक रिवर्सल आया तो जितने लोग स्टॉप लॉस रखे होंगे इसी एरिया में रखे होंगे। इन लोग डरेंगे कब, जब कल गैप डाउन थोड़ा सा खुले। इमेजिन करो 44,050 के आसपास खुला, 44,000 के आसपास कहीं पे खुलना चाहिए। यहाँ खुलने के बाद अगर ये 50-100 रुपये गिर जाता है, फिर उसके बाद साइडवेज जाता है, 12 बजे के बाद एक बड़ा ट्रेंड हम लोग को देखने के मिल सकता है कि हो सकता है 200-300 पॉइंट भी फॉल आ जाए। तो दो कंडीशन में हम लोग कल ऑप्शन बाइंग के लिए प्लान कर सकते हैं। एक 44,400 के आसपास ओपन हुआ, समवेयर अराउंड इस लेवल पे आसपास कहीं पे ओपन हुआ, फिर 11-12 बजे के बाद ये ब्रेकआउट दे रहा है, हम लोग प्लान कर सकते हैं बाई करने के लिए। अगर 10 बजे से पहले हो रहा है कम क्वांटिटी बाई करना, अगर सेकंड हाफ में कंटिन्यू कर रहा है फिर हम लोग पोजीशन ऐड कर सकते हैं। लेकिन बाइंग का सिनेरियो हम लोग का 44,400 के ऊपर। सेलिंग कब करेंगे, एक छोटा सा गैप डाउन खुलना चाहिए, 50, 60, 70, 80 ऐसे 100 रुपए के आसपास गैप डाउन खुला उसके बाद फिर ये अगर नीचे की तरफ 43,900 ब्रेकडाउन कर रहा है नीचे की तरफ समवेयर अराउंड 12 o'clock के बाद, तब हम लोग को एक बड़ा ट्रेंड देखने मिल सकता है। अगर आप ऑप्शन सेल कर रहे हो तो मेक श्योर कि नहीं ये 44,400 एंड 43,900 800 ये सेल करके रख सकते हो, कोई इशू नहीं है। लेकिन जब ये ब्रेकडाउन या ब्रेकआउट होता है, ये ब्रेकआउट हो या ब्रेकडाउन हो, इसी केस में हम लोग को निकालना पड़ेगा, क्योंकि मैं कभी भी ये नहीं सोचता कि नहीं ऑप्शन सेलिंग की दोनों लेग जीरो हो जाए तो प्रॉफिट मिलेगा। इससे क्या होता है, ये जो हैबिट फॉर्मेशन होता है इसके कारण एक दिन सारा प्रॉफिट चला जाता है। हम लोग ये सोचते रहते हैं कि नहीं हाँ 90% डेज मार्केट रेंज के अंदर अगर रह जाता है प्रॉफिट मिल जाएगा, लेकिन जो 10% मार्केट मूव करता है हो सकता है 1000 चला जाए, 2000 चला जाए, फिर उस टाइम पर एडजस्टमेंट करते करते पैसा खत्म हो जाता है। It's always better कि नहीं, मैं भी बिलीव करता हूँ मार्केट अगर प्राइस क्रॉस किया है ठीक है, हम लोगों ने एसएल छोड़ दिया, फिर अगर क्रॉस किया तो हमको ये लेग में पैसे मिल जाएगा। अगर मार्केट रिवर्स कर जाता है फिर से ठीक है, उस दिन हम लोग को ज़्यादा प्रॉफिट नहीं मिला। जैसे आज के पोजीशन में मुझे 68,000 प्रॉफिट दिख रहा है, माइनस 10,000 दिख रहा है, चलेगा, कोई इशू नहीं है। ऐसे हर वीक नहीं आता या हर एक दिन नहीं आता जहाँ पे बार बार रेंज बन रहा हो, तो मेक श्योर कि नहीं प्रॉफिट्स मिलेंगे, लेकिन आपको वेट करना पड़ेगा। आज अगर हम लोग देखेंगे, एक आप लोगों को यहाँ पे एक 44,400 एक रेंज दिख रहा है, नीचे तरफ रेंज दिख रहा है। जब तक ये ब्रेकआउट नहीं होता, ये ब्रेकडाउन नहीं होता, एग्रेसिव नहीं ट्रेड कर सकते, तो बी कॉशियस। और इसके नीचे अगर कहीं पे ओपन होता है, ब्रेकडाउन करेगा, तभी हम लोग इसको प्लान करेंगे। तो चलिए अब हम लोग nifty देख लेते हैं। nifty अगर देखेंगे थोड़ा सा नेगेटिव क्लोज दिया, और कल हम लोगों ने, याद होगा आप लोगों को, क्लियरली हम लोगों ने डिस्कशन किया था, मार्केट अगर गैप डाउन खुलेगा तो बहुत इंटरेस्टिंग बन जाएगा। इसके नीचे अगर कहीं पे ये एरिया में अगर गैप डाउन खुला तो हम लोग को एक साफ सेलिंग देखने मिल सकता है, और ऑब्वियस टारगेट हम लोग का ये क्लोजिंग प्राइस है। और कल भी हम लोग का ऑब्वियस टारगेट 44,000 के आसपास था, 44,050 तक मैंने बताया था, क्योंकि गैप डाउन खुला तो हम लोगों को 100 रुपये एसएल देके, ये 2 दिन से बता रहा हूँ कि नहीं अगर गैप डाउन खुलता है तब सेल करेंगे, क्योंकि जब भी एक गैप क्रिएट होता है राइट, बहुत सारे लोगों के माइंड में ये रहता है अरे गैप क्रिएट हुआ है हम लोग शॉर्ट करेंगे, और उसके प्रीवियस दिन एक इन्वर्टेड हैमर टाइप बनाया था या फिर शूटिंग स्टार टाइप बनाया था यहाँ पे। तो इस एरिया पे जब ये ब्रेकडाउन होता है तो एक फ्लो में आ जाता है और जो गैप है वो फिल करने का चांसेस are very high. इसके लिए थोड़ा सा मैं एग्रेसिव था, गैप डाउन खुला, मार्केट नीचे आया, एक अच्छा प्रॉफिट दिया, उसके बाद रिकवर किया, लेकिन bank nifty ज़्यादा रिकवर किया है, nifty रिकवर नहीं किया है। That means कल हम लोग को समझ में आ जाएगा क्या ये 18,500 के नीचे आता है। कल अगर इसके नीचे आया that means यहाँ पे एक प्राइस एक्शन बनना शुरू हो गया है। 15 मिनट चार्ट्स में हम लोग कंटिन्यू सेल कर सकते हैं। कल अगर बाइंग के लिए आप खुद सोचिए 18,060 एक स्टॉप लॉस प्लेस है, 18,625 एक गैप फील होगा, वहां पे एक रेजिस्टेंस है, बाइंग मोमेंटम मिलेगा समवेयर अराउंड 18,600 से लेकर 25 के ऊपर अगर निकलता है। क्लोजिंग 521 दिया है, अभी हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं यहाँ से 100-150 पॉइंट के बाद बाई करें। It's always better. कल मार्केट अगर जाता भी है जाने दीजिए, 600 625 वेट करेगा, फिर नेक्स्ट डे ऑनवर्ड्स एक अच्छा ट्रेड हम लोग को मिल सकता है पोजिशनल और इंट्राडे के अंदर। लेकिन कल अगर ब्रेकडाउन होता है नीचे की तरफ तो 18,480 के नीचे हम लोग सेलिंग के लिए प्लान कर सकते हैं। स्टॉप लॉस 25-30 रुपये का होना चाहिए, 1:2 मिनिमम हम लोग का टारगेट रहेगा, क्योंकि ये एक ब्रेकडाउन होते हुए दिखेगा तो एक फ्लो में हम लोग को मिल सकता है। ज़्यादा लॉट या ज़्यादा इसमें प्रैक्टिस मत करना, हमेशा risk to reward money management के साथ प्रैक्टिस करना।
मिनिमम 20-30 ट्रेड आप ले पाओ, उस हिसाब से मनी मैनेजमेंट करना, सो that कल अगर लॉस भी होता है तो आपको कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, नेक्स्ट डे ट्रेड करेंगे। ऐसा कोई इंसान नहीं है जो stock market के अंदर हर दिन गलत हो, ये पॉइंट ध्यान में रखो। भले 90% लोग लॉस करते हैं, लेकिन ऐसा कोई एक सिंगल पर्सन नहीं होगा जो हर दिन मार्केट में नेगेटिव हो जाता होगा उसका व्यू। Let's say आपने बोले कि नहीं कल मार्केट पॉजिटिव जाएगा, परसों के दिन भी आप पॉजिटिव बोले, उसके बाद का दिन भी आप पॉजिटिव बोले, एक दिन आप करेक्ट 100% होंगे, क्योंकि it's all about probability, 50-50 chance रहता है। बस आपको रिस्क टू रिवॉर्ड के साथ मैनेज करना है। ये छोटे छोटे पॉइंट बहुत ज़्यादा काम आएगा। जैसे जैसे आप मैच्योर होते रहोगे ट्रेडिंग के अंदर, आपको समझ में आएगा कि नहीं सेटअप के पीछे आपने भाग के टाइम वेस्ट कर रहे हो। मेक श्योर कि नहीं प्राइस को समझने का कोशिश करो, इससे आप लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होगा। एंड don't worry, जब एप्लीकेशन क्रिएट हो जाएगा आप लोगों को समझ में आएगा, जिस तरीके का लर्निंग मैं आप लोगों को दूंगा आपको समझ में आएगा कि नहीं हाँ छोटे अकाउंट हो गया, बड़े अकाउंट हो गया, किस तरीके से मैनेज होता है या हैंडल होता है। Don't worry about it. तो अभी अगर हम लोग देखेंगे करंट में एक्सिस बैंक अगर डेली चार्ट्स में देखोगे एक साफ सेलिंग आया है, आपको दिख रहा है, और इसी लेवल पे पड़ा हुआ है, एक बड़ा सा कैंडल बना है। और एक पॉइंट मैं आपको बताना भूल गया, bank nifty के अंदर आपको दिख रहा होगा यहाँ पे बड़े बड़े कैंडल, जब भी ये बड़े कैंडल बन जाते रहे मार्केट थोड़ा सा कहीं ना कहीं फंस जाता है। इन this case यहाँ पे ही बना बड़े candle in the sense dual type का मोमेंटम, मार्केट सेलिंग के लिए भी आया, फिर रिवर्सल आ गया। तो that means कहीं ना कहीं इंट्राडे के अंदर बायर सेलर दोनों फाइट कर चुके हैं, तो थोड़ा सा 2-3 दिन साइडवेज मार्केट चला जाता है। यहाँ पे मोमेंटम कहाँ आती है आपको दिख रहा होगा, ये कैंडल क्रॉस हुआ, बाइंग का मोमेंटम आया है, और अगर इसके नीचे क्रॉस होता तो सेलिंग करता। सिमिलर सेलिंग या बाइंग का मोमेंटम तभी आएगा जब ये सारे लेवल इधर क्रॉस करेंगे, अप साइड या डाउन साइड। तो कल इंपॉर्टेंट यही है कि अगर बीच में इनसाइड कैंडल बन गया तो ज़्यादा हम लोग मेहनत नहीं करेंगे, लेकिन अगर ब्रेकआउट ब्रेकडाउन हो रहा होगा तो हम लोग को एक सिनेरियो मिल सकता है। क्योंकि जब भी क्या होता है मार्केट इंट्राडे के अंदर बायर भी चला गया, सेलर भी चला गया, तो उस टाइम पे मार्केट थोड़ा सा साइडवेज चला जाता है। जैसे last I think February month में भी हुआ था, एक जब बजट आया था आपको याद होगा, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा इतना बड़ा मोमेंटम कर दिया, उसके बाद आप देख रहे हो दो कैंडल के बाद बहुत टाइम तक टाइम पास किया, फिर नीचे आया। तो that means ये 7-8 दिन आपको ट्रेड करने का अपॉर्चुनिटी नहीं मिलता जब मार्केट में दोनों साइड के मोमेंटम सिंगल डे पे हो। तो ये छोटे छोटे पॉइंट आपको काम आएंगे। तब that means कल मैं एग्रेसिव इतना प्लान नहीं करूंगा खुलते ही साथ। जैसे होता है ना कि ना आज ऑप्शन बाई करेंगे जब मुझे पता ही है कि नहीं हाँ थोड़ा साइडवेज हो सकता है प्रीवियस प्रोबेबिलिटी के हिसाब से, तो हम वेट करेंगे कि let it break. या फिर क्या करेगा, अगर गैप अप खुल के थोड़ा सा वेट कर रहा है 42,400 के आसपास वेट कर रहा है, फिर ब्रेकआउट दे रहा है, तब मैं बाई कर सकता हूँ। अगर बीच में कहीं पे मिल रहा है तो एग्रेसिव ट्रेड करके फायदा नहीं है, टाइम मिलेगा, डेज मिलेगा, don't worry about it. Axis एक सपोर्ट एरिया के आसपास आपको दिख रहा है, अगर ब्रेकडाउन क्रैक करता है तो एक सेलिंग आ सकता है, bank nifty में भी आ सकता है, लेकिन अगर गैप अप खुल गया तो इनसाइड कैंडल बन जाएगा, हम लोग इग्नोर कर देंगे। 913 या 912 के नीचे हम लोग इसको प्लान कर सकते हैं, 3 से 4 रुपया स्टॉप लॉस होना चाहिए, 1:2 मिनिमम हम लोग का टारगेट रहेगा। नेक्स्ट स्टॉक है HDFC, बहुत ही अच्छा प्राइस एक्शन ये बिल्ड करना स्टार्ट कर दिया है। मार्केट nifty थोड़ा सा स्लो एंड स्टडी ऊपर जाने का कोशिश कर रहा था। Bank Nifty all time high के ऊपर चल रहा है, लेकिन ये एक ऐसा स्टॉक है जो थोड़ा सा प्राइस एक्शन आप देख रहे होंगे, ये प्रीवियस सपोर्ट था, ब्रेकडाउन कर चुका है, फिर जाके एग्जैक्टली सपोर्ट में रेजिस्टेंस लेके फिर से एक स्विंग बनाने का कोशिश कर रहा है। अगर ये फिर से नीचे आता है तो it's a confirmation के लिए प्राइस थोड़ा सा नेगेटिव बन चुका है और हम लोग सेलिंग के लिए प्लान कर सकते हैं। 2638 या फिर 35 के आसपास हम लोग इसको प्लान कर सकते हैं। 7 to 8 rupees का स्टॉप लॉस होना चाहिए, 1:2 मिनिमम हम लोग का टारगेट रहेगा। नेक्स्ट स्टॉक है सनफार्मा। अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे एक अच्छा यहाँ पे ब्रेकआउट दिख रहा है, मार्केट ऊपर की तरफ गया, एक कैंडल बनता है फिर पॉज लेता है, फिर मार्केट ऊपर गया, 2 दिन पॉज लिया, अभी यहाँ से ब्रेकआउट का सिनेरियो, तो प्राइस एक्शन क्लियर दिख रहा है। यहाँ से अगर मूव करता है 985 तक एक प्लेस है तो यहाँ तक जा सकता है। 977 या 978 के आसपास हम लोग प्लान कर सकते हैं। 4 से 5 रुपया स्टॉप लॉस होना चाहिए, 1:2 मिनिमम हम लोग का टारगेट रहेगा। I hope ये सारे पॉइंट आप लोग को समझ में आ रहे होंगे। वीडियो चलो लाइक है फ्रेंड्स, अभी के लिए इतना ही, thank you.